हे गाइस देखो आज मैं आपको एक ऐसा पेनी स्टॉक्स बताऊंगा जिसमें बहुत बड़ी गिरावट हुई है। मतलब चार सौ रुपये से ये स्टॉक जो है चार रुपये के बाजू में आ चुका था, चार सौ रुपये से चार रुपये के बाजू में आ चुका था। मतलब मैं आपको बता दूं कि इस कंपनी में आपको 90% तक का गिरावट देखने को मिला। कितना? 90%। आज मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि कौन से कौन से ऐसे स्टॉक हैं, या इस वीडियो में एक नॉलेज देना चाहता हूं मैं आपको कि स्टॉक Market बोलना क्या चाहता है। इसका भाई कोई भी मूड नहीं होता। ये कभी-कभी ना 90% गिरावट के बावजूद, या अगर ये 90% गिर भी गया स्टॉक, तो हो सकता है कि अगले पाँच सालों में 40-45% का भी रिटर्न निकाल के दे दे। कितना? हज़ार, चालीस पैंतालीस हज़ार परसेंट, मतलब कुछ भी हो सकता है, फिफ्टी थाउजेंड या वन लाख परसेंट का भी रिटर्न निकाल के दे सकता है नाइन्टी परसेंट गिरावट के बाद। लेकिन जब एक कंपनी में आपको बता दूं नाइन्टी परसेंट या फिर नाइन्टी फाइव परसेंट की गिरावट में मिलती है ना, तो उस कंपनी का कोई वैल्यू नहीं होता, एकदम रद्दी हो जाती है वो कंपनी, मतलब एक तरीके से समझो कि बर्बाद हो चुका है। मतलब उसका सेल्स हो, प्रमोटर्स की हिस्सेदारी हो, रिजर्व हो, डेट हो, रिटर्न ऑन इक्विटी हो, किसी भी चीज़ को देखोगे तो एक तरीके से वो पूरी तरीके से खत्म हो चुकी होगी, या तो फिर वो नेगेटिव में देखने को मिलेगा। लेकिन इसके बावजूद जब वो चलना स्टार्ट करते हैं ना, तो फिर भाई सारी चीज़ें पॉजिटिव में आ जाती हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक लर्निंग देने वाला हूँ। एक इससे पहले मैं आपको बता दूँ, देखो स्टॉक Market है तो यहाँ पर जितना हो सके ना खुद के बलबूते पे प्रॉफिट करने की कोशिश करो, क्योंकि आपको ही पता है कि आप कितना रिस्क ले सकते हो। और अपने पोर्टफोलियो में ज़्यादा कंपनी मत खरीदा करो, 10 से 15 बस, उससे ज़्यादा मत खरीदा करो। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, और खुद का रिसर्च एक बार ज़रूर कर लीजिएगा। यहाँ पर अभी ये देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, 86% की गिरावट, मतलब ये तो मैंने बहुत पुराना चार्ट है उसको एडजस्ट किया तो मुझे पता चल रहा है यहाँ पर 86%। लेकिन अगर इसको मतलब सही तरीके से जूम करके, मतलब अगर किसी वेबसाइट में अगर ओपन करते हो तो यहाँ पर आपको मोर देन 90% का गिरावट देखने को मिलेगा। कितना? मोर देन 90%। कौन सी कंपनी है पता है आपको? मैं आपको बता देता हूँ, अमेजॉन, मतलब देश की नहीं, मतलब पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंपनी में 90% का गिरावट हुआ था एक बार, और उसके बाद इस कंपनी ने लगभग 2 लाख से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल के दिया, दो लाख ढाई लाख परसेंट, परसेंट मतलब दो ढाई लाख परसेंट का रिटर्न। अगर किसी ने केवल पचास रुपये या दस रुपये का भी एस I P किया होता ना, तो आज की डेट में भाई वो कहाँ होता ना, मतलब क्या ही बोले। और यहाँ पर देखिएगा इस कंपनी में भी मतलब ये आपको दिख तो रहा है चालीस परसेंट का, लेकिन एक्चुअल जो है सिक्सटी परसेंट का गिरावट हुआ था। चार्ट सेट करने में बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, बहुत प्रॉब्लम हो रहा है इस वजह से, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ और जितना हो सकता है मैक्सिमम मैं आपको दिखा रहा हूँ। चालीस परसेंट का गिरावट, और आज के डेट में कंपनी की हाल देख लो, ये कंपनी को खरीदने के लिए ना मतलब आंख बंद करके लोग खरीद रहे हैं। क्या फंडामेंटल, क्या टेक्निकल, क्या कंपनी को देखना, पहले खरीदो उसके बाद देखेंगे। पहले इस कंपनी का फॉर्मूला है इन्वेस्ट फर्स्ट इन्वेस्टिगेट लास्ट, याद रखो इस कंपनी का फॉर्मूला, उस कंपनी का नाम पता है क्या है? एप्पल। मतलब दुनिया ना केवल नाम से जानती है इसको। और एक टाइम ऐसा था इस कंपनी में 60% का गिरावट हुआ था, और इसका फंडामेंटल मैं आपको बोलूँ बहुत बर्बाद हो रही थी कंपनी। उसके बाद आज के डेट में देखो कितना बड़ा रिटर्न निकाल के दिया है। ये तो मैंने आपको दिखाया विदेश की कंपनी थी। अब इंडिया की कंपनी की बात कर लेते हैं, टलना सोल्यूशन या टलना प्लेटफॉर्म की बात कर लेते हैं। तो ये स्टॉक भी अगर आप देखोगे तो 90% से भी ज़्यादा गिर चुका था, 99%। ये देखिए अब यहाँ पर क्या फंडामेंटल क्या टेक्निकल है कि नहीं, क्या फंडामेंटल क्या टेक्निकल। उसके बाद फिर देखो स्टॉक किस कदर रिटर्न निकाल के दिया, जो कि बहुत बड़ा रिटर्न था, मतलब बहुत बड़ा का मतलब तीस चालीस हज़ार परसेंट का रिटर्न तो है। देखो पचास हज़ार परसेंट का रिटर्न।
मतलब देख लो पचास हज़ार परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न देखने को मिला। तो कभी-कभी ये भी होता है। और इस कंपनी में जेफ, ये क्या बोलते हैं, अजीम प्रेम जी खुद ही इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो लगभग एक टाइम में सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा गिरा हुआ था। उस कंपनी का नाम देख लो यहाँ पर, मिंडा इंडस्ट्री। मतलब बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल है, बहुत ही सारे ऐसे एग्जाम्पल है। बजाज की बात कर लेते हैं, बजाज फाइनेंस, वो भी 80 परसेंट का गिरावट दिखाया था 2008 के बाजू में। मैं आपको बस इतना बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे ऐसे कंपनी हैं जो 80 परसेंट तक गिर जाते हैं, 90 परसेंट तक गिर जाते हैं, उसके बाद भी बहुत अच्छा रिटर्न निकाल के देते हैं। तो मैं आपको ये बोलूँगा कि जब भी आप किसी स्टॉक को खरीदें, अगर वो थर्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट गिर जाता है तो आप निराश मत होइएगा, क्योंकि ये स्टॉक Market है। याद रखो यहाँ पर 50 परसेंट का गिरावट एकदम नॉर्मल है, जेन्युइन है। मैं आपको बता दूं, टू यहाँ पर जब 2020 के कोविड में जब बाजार गिरना स्टार्ट किया था तो रिलायंस इंडस्ट्री अठारह सौ रुपये से मतलब वो कंपनी जो है मतलब बारह सौ रुपये और भी नीचे आ चुका था स्टॉक। जब मतलब देश की सबसे बड़ी कंपनी अगर डाउन आ जाए तो और जो बड़ी बड़ी कंपनी उनकी हालत तो और भी टाइट हो जाएगी यहाँ पर। इसी तरीके से देखो एक कंपनी है जिसका नाम है A to Z infra engineering, A to Z infra engineering. ये स्टॉक अभी देखो बारह रुपये में देखने को मिला, लेकिन अगर लाइफ टाइम की बात करते हैं तो चार सौ रुपये तक इसका हाई था कंपनी का और चार रुपये इसका लो है। यहाँ पर फोर हंड्रेड रुपीज़ तक गया था। गूगल में जो चार्ट है थोड़ा बहुत लो दिखाता है, यहाँ पर जो प्राइस रहता है रियल प्राइस वो नहीं दिखाता है। और 400 का स्टॉक यहाँ देख सकते हैं फोर रुपीज़ के बाजू में आ चुका था और अभी ये स्टॉक जो है थोड़ा बहुत दौड़ना स्टार्ट कर रहा है और बारह रुपये के बाजू में है, अभी थोड़ा बहुत सर्किट में चल रहा स्टॉक। और सेमको ने ये बताया है कि ये स्टॉक एक मल्टी बगैर रिटर्न निकाल के दे सकता है। देखो मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं केवल यहाँ पर आपको अपना पॉइंट बता रहा हूँ, अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख रहा हूँ। उसके बाद आप देखिए कि मतलब क्या हो सकता है आपके हिसाब से यहाँ पर। उसके वजह से यहाँ पर मैंने आपको माइक इलेक्ट्रॉनिक्स बताया है, जो कंपनी पूरी तरीके से डेट फ्री हो रही है और इनके प्रमोटर्स ने भी हिस्सेदारी बढ़ाई है, कंपनी के अंदर काम किया जा रहा है, कंपनी प्रॉफिट करके दिखा रही है। लंबे समय की बात करते हैं तो भाई दो सौ रुपये का शेयर आप देख लीजिए सोलह रुपये मिल रहा है। एक टाइम तो ऐसा था कि ये सत्तर पैसे में भी मिल रहा था, सत्तर पैसे से भी नीचे पचास पैसे में मिल रहा था ये स्टॉक आपको, और बहुत बुरी तरीके से ये स्टॉक मैं आपको बोल सकता हूँ। यहाँ पर देखिए ये तो दिखा रहा है सेवेंटी एट परसेंट, लेकिन ये यहाँ से दिखा रहा है, यहाँ से देखिएगा तो नाइन्टी परसेंट से भी ज़्यादा ये स्टॉक टूटा हुआ दिखेगा। यहाँ पर देख लीजिए, ये देखिए नाइन्टी परसेंट, यहाँ देखिए नाइन्टी वन परसेंट। तो यही मैं बोल रहा हूँ बहुत भयंकर तरीके से गिरे हैं, लेकिन इस स्टॉक में कंपनी जो है कुछ प्रॉफिट कर रही है। कंपनी का जो काम होता है एलईडी एलईडी स्क्रीन मैन्युफैक्चरिंग करती है, जैसे मोबाइल का हो गया, टीवी का हो गया, या फिर अगर कार जब खरीदते हैं तो कार के अंदर भी बहुत सारे ऐसे डिस्प्ले वगैरह होते हैं, किसी कंपनी के अंदर होता है, थिएटर के अंदर मतलब होता है, या कहीं पर आप मैच वगैरह देखने जाते हैं, मतलब स्क्रीन का बहुत ज़्यादा एलईडी जो डिस्प्ले वगैरह होता है ना, इसका डिमांड बहुत ही ज़्यादा है। मतलब समझो कि इंडिया में सबके हाथ में मतलब दो चार डिस्प्ले तो होते ही होते हैं, मतलब एक इंसान दो चार मोबाइल तो कैरी कर ही लेता है। तो मैं बस आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताया रखा। मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि मैं ये क्यों बताया, पहले ये भी देख लो। अभी बाजार में बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टॉक भी गिरे हुए हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे वाले स्टॉक भी गिरे हुए हैं। तो मेरा मानना ये है कि कॉन्फिडेंट रखो, मतलब बेचो मत चीज़ों को, थोड़ा सा संभाल के रखो, आज नहीं तो कल चलेंगे, और जब चलेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि मैंने पचास परसेंट में ये स्टॉक को भेज, बेच दिया और आज इस कंपनी ने पाँच सौ परसेंट का रिटर्न निकाल के दिखाया है। तो कम से कम आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए पाँच दस साल तो रहना ही रहना चाहिए भाई स्टॉक Market में। तो देखो मैंने आपको बताया है, उसके बाद आप अपना डिसीजन खुद भी ले सकते हैं यहाँ पर।
और अगर आप स्टॉक Market में नहीं है तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री होगा। डिलीवरी चार्जेस भी फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखो जब डीमेट अकाउंट फ्री खोल रहा है तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, पाँच सौ रुपये लगते हैं डीमेट अकाउंट ओपन करने में, लेकिन यहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट खोल के दिया जा रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर ओपन कर सकते हैं। ये ऑफर आने वाले दिनों में खत्म भी हो सकता है।